सीएम Yogi Adityanath स्वच्छ और स्वस्थ प्रदेश के साथ बच्चों की प्राथमिक शिक्षा को विश्व स्तरीय बनाने का वादा कर रहे हैं, लेकिन गाजीपुर के नोनहरा गांव से जो तस्वीर सामने आई है वो उनके वादे की पोल खोलती है। नोनहरा गांव में पिछले एक साल से ज्यादा वक्त से बच्चे गंदे पानी से होकर स्कूल जाने को मजबूर हैं। यही नहीं, बच्चे इस गंदे पानी की वजह से कई बार बीमार भी हो चुके हैं। आप तस्वीर को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि हालात कितने बदतर हैं।
स्कूल ये प्रॉब्लम जो है मैं जब से आई हूँ तब से है, मतलब रहते रहते दो महीने सूखता है, फिर पानी हो जाता है, फिर आता है, फिर बच्चों को ज़्यादा प्रॉब्लम होती है।
ऐसे में आपके बच्चे कैसे आते होंगे?
इंटर करके आते हैं उसके अंदर से और कभी कभी साइड से भी होके चले आते हैं।
जी। तो इंटर करके।
वहीं ग्रामीणों ने आरोप लगाया है कि तालाब पर अतिक्रमण होने की वजह से सड़क पर गंदा पानी सालों से बह रहा है।
अरे साहब दिक्कत मत पूछिए, हमारी प्रदूषण इतना फैल रहा है कि एकदम गंदा पानी पूरे गांव का आके इकट्ठा हो जा रहा है गांव का और दसों साल से। और समझ लीजिए कि गढ़ई जो है पूरी भर गई है, सब तमाम तरफ से पाट लिए हैं लोग, कोई पानी का निकास होने का कोई संभावना ही नहीं है।
वहीं जब इस बाबत डीएम से बात की गई तो उन्होंने कहा कि जल्द ही इलाके में नाली की व्यवस्था की जाएगी। अब बड़ा सवाल ये है कि कब इलाके में नाली की व्यवस्था की जाएगी और कब बच्चे बिना किसी परेशानी के जा सकेंगे। Punjab Kesari Tv के लिए गाजीपुर से अनिल कुमार की रिपोर्ट।